नमस्ते, मैं Alka Thakur हूं और आप सभी का Alka Medical Classes में स्वागत है। तो आज हम फार्मा पढ़ने वाले हैं और Pharmacy में हमने ड्रग्स को पढ़ना शुरू किया था और आप ये सोच रहे होंगे कि मैं कितने सारे सब्जेक्ट को पढ़ा रही हूँ। यहाँ पे आपको याद रखने की ज़रूरत ये है कि जो भी पैरामेडिकल के छात्र हैं, चाहे आप bsc nursing कर रहे हो, gnm कर रहे हो, फिजियोथेरेपी आप कर रहे हैं, आप लैब टेक्नीशियन का कोर्स कर रहे हैं या फिर आप anm कर रहे हो, नॉर्मल से आप डिग्री ले रहे हो, डिप्लोमा की आप डिग्री ले रहे हो या फिर Pharmacy की डिग्री आप ले रहे हो, चाहे वो डिप्लोमा हो या फिर ग्रेजुएशन लेवल का जो कोर्स होता है वो हो, सबको मैं पढ़ाती हूँ। तो एक चीज़ जो आपने हमेशा नोटिस किया होगा कि बहुत से लोग इस टैबलेट को जानते होंगे जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है प्रेडनिसोन। क्या है? प्रेडनिसोन। अब ये टैबलेट का इस्तेमाल क्यों किया जाता है आप खुद बताओ। जब मॉडरेट हल्का सा बदन में दर्द होता है या फिर हल्का सा कहीं पे फीवर टाइप का लग रहा है, दांत में हल्का सा दर्द है, तो क्या होता है, तो आपको ये वाली दवाइयाँ दी जाती है। आप में से बहुत से लोगों ने इसको इस्तेमाल भी किया होगा। अब यहाँ पर बात ये है कि ये जो दवाई है ये किस प्रकार की दवाई है और ये हमारे बॉडी में कैसे काम करती है, हमारे बॉडी में ये कैसे काम कर रही है, हमको इसको जानना चाहिए। क्योंकि हम जो चीज़ पढ़ रहे हैं उसमें हमें Pharmacy पढ़नी है और Pharmacy में एक चीज़ हमेशा बताया जाता है कि जो दवाइयाँ बनी है वो आपके बॉडी में कैसे कैसे काम कर रही है और वो जो दवाई है उस दवाई का नेचर क्या है, स्वभाव क्या है। तो यहाँ पे आप इस दवाई से भी परिचित होंगे और आप इस दवाई से भी परिचित होंगे। ये जो दवाइयाँ हैं ये क्यों दी जाती है, ये दवाइयाँ अर्थराइटिस वाले पेशेंट को दिया जाता है और बहुत से लोगों ने इस टाइप के डिब्बे में भरी दवाइयाँ खाई होंगी, लेकिन जिनको कोई भी दिक्कत नहीं है उसको नहीं खाना है। उसके अलावा आपने एक और चीज़ देखा होगा, आप ये वाला दवाई देखते होंगे जिसको हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, जिसको बीपी का प्रॉब्लम है, वो लोग इस दवाई से बिल्कुल अवगत होंगे, मतलब उनको पता होगा कि ये जो दवाई है ये क्यों दिया जा रहा है। बीपी बढ़ जाता है, बीपी बढ़ा हुआ हमेशा रहता है, बीपी को नॉर्मल करने के लिए आपको ये दवाइयाँ लिखी जाती है। तो ये किस प्रकार की दवाई है। साथ ही एक और मैं चीज़ आपको बता दूँ, ये दवाई भी क्यों दिया जाता है, ये दवाई आपको दिया जाता है बीपी अगर हाई है, यानी कि अगर हाइपरटेंशन की समस्या है। क्या है? हाइपरटेंशन। हाइपरटेंशन का मतलब क्या होता है, मैंने इसको समझाया था बड़े ही डिटेल में, भैया क्यों हो जाता है, किस लिए होता है, किस वजह से होता है, कौन-कौन से लक्षण आपको देखने को मिलते हैं, तो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई है। तो यहाँ पे सिर्फ ये समझना है कि ये जो दवाई है, जिनका बीपी हाई है, क्या है, जिनका बीपी हाई है, ध्यान से सुनना, क्या है, जिनका बीपी हाई है उनको ये वाली मेडिसिन दिया जाता है।
इसका नाम क्या है, मेथिल डोपा या फिर मेथिला डोपा भी आप बोल सकते हो, उच्चारण के हिसाब से आप अपने हिसाब से बोल सकते हो, ठीक है। इसके अलावा एक और दवाई आपने देखी होगी, आपने ये दवाई भी देखी होगी। अब ये दवाई बहुत कम लोग जानते होंगे, क्यों? क्योंकि जिनको मिर्गी के दौरे आते हैं, जिनको झटके लगते हैं, कन्वर्जन बोलते हैं ना, एपिलेप्सी, जिनको हमेशा मिर्गी आते रहता है और उनको फिर पता नहीं चलता है ये कैसे आता है, क्यों आता है। ऑलरेडी मैंने डिटेल में डिस्कस किया है, ऑलरेडी मैंने आपको नोट्स भी दिया था और मैंने आपको बताया भी था। तो जिनको भी मिर्गी के झटके आते हैं या फिर जिनका बॉडी अचानक से अकड़ जाता है, चाहे वो बचपन से हो या फिर अब आने लगे, तो वो लोग इस दवाइयों का इस्तेमाल अधिकतर करते हैं। क्या होता है, एपिलेप्सी हम उसको बोलते हैं। अगर मिर्गी आता है तो मिर्गी में जो सिम्टम देखे जाते हैं उसको हम कन्वल्जन बोलते हैं, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे जो पेशेंट होता है हमारा, उसको कुछ पता वता नहीं होता है, उसको अचानक से झटके आते हैं, दौरे पड़ते हैं और फिर वो अचानक से अनकॉन्शियस हो जाता है। वो जो हरकतें करता है, बॉडी में ऐठन होता है, अलग अलग तर, तरीके से होता है, उसको हम बांटते भी है, क्लासिफिकेशन भी उसका। तो हम वहाँ पे अभी नहीं जाएंगे। हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं कि भाई ये दवाई है, तो दवाई जो मैं आपको बता रही हूँ, जो मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ, एक और दवाई है। जो लोग कैंसर के पेशेंट होंगे, भगवान ना करे किसी को भी कैंसर हो, लेकिन अगर जो लोग इस चीज़ से सफ़र कर रहे हैं या फिर कर चुके हैं, उनको ये वाली मेडिसिन लिखी जाती है। वो लोग जानते होंगे, ये इंजेक्शन, ये टैबलेट, ये डब्बा आपने देखा होगा, ठीक है। तो ये जो दवाई है वो कैसी दवाई है, अभी तक मैंने आपको जितने भी दवाइयाँ दिखाई हैं, जितने भी दवाइयाँ, ये क्यों दिया जाता है, एसाइक्लोविर और ये जो है वो टैबलेट आपका जो है इस तरीके का पत्थर होता है, वो क्यों देते हैं, जिनको चिकन पॉक्स हो जाता है, जिनको हर्पिस वायरस यानी कि जिनको प्राइवेट पार्ट के आसपास जिनको इन्फेक्शन हो जाता है हर्पिस वायरस का, जेनाइटल्स में हो जाता है, स्किन पे हो जाता है, कभी कभी माउथ में भी वो हो जाता है, तो ये अलग अलग मैटर है। लेकिन वो जो इन्फेक्शन होता है, चेचक हो जाता है, उसी को हम चिकन पॉक्स बोलते हैं। तो जो चेचक होता है उसमें भी प्रकार है, एक छोटा होता है एक बड़ा होता है, वो अलग मैटर है। लेकिन यहाँ पे ये वाली दवाइयों को आपने देखा होगा। तो जितनी भी मैंने अभी तक दवाइयाँ बताई हैं, ये सब क्या है, ये सब अगर Pharmacy के टर्म में बोले तो ये सब क्या है, ये सब है Prodrugs. क्या है, Prodrugs है। अब ये जो Prodrugs है, दवाई तो हमने सुना था, ड्रग्स हमने सुना है, कि Prodrugs क्या है। अब सुनिए, जब आप दवाई खाते हैं तो आप क्या उम्मीद करते हैं, क्या सोचते हैं? हम जब दवाई खाते हैं तो हम ये मानते हैं कि दवाई हमने खा लिया है, अब वो पेट में जाएगा और अपना काम करेगा, ठीक है। लेकिन ये जो Prodrugs है, जो कि एक्स्ट्रा एडवांस है, ये क्या कर रहा है, ये आपके बॉडी में जा रहा है। यानी कि आपने अगर इसकी टैबलेट एक ली है, चिकन पॉक्स हो गया किसी को और आपने उनको दवाई दी, अब ये जो दवाई है वो इनएक्टिव फॉर्म में है, मतलब इसका कोई काम नहीं है। ये जो केमिकल कंपाउंड बना है, मतलब समझो आप नॉर्मली समझो आपने सब्जी बनाई है लेकिन वो टेस्टी बिल्कुल नहीं बनी है, सिर्फ सब्जी है, आपने ना उसमें में मसाला डाला ठीक से, ना उसमें आपने नमक डाला ठीक से, लेकिन क्या हो रहा है, लेकिन आपने वो बना करके रख दिया, अब आपको किसी को खिलाना है। अब जो व्यक्ति खाएगा उस सब्जी को उसको स्वाद नहीं मिलेगा, वो जो सब्जी है वो एक्चुअल में अच्छी तरीके से पकाई हुई नहीं है, ठीक है, लेकिन जैसे ही आपके पेट में गया वो सब्जी, वो जो उसका अवशोषण होने का जो प्रोसेस है, जो आपके पेट में पचेगा, वो बिल्कुल सेम चीज़ है ना, क्योंकि वो केमिकल में बदल गया, वो सब्जी अब सब्जी नहीं रहा, वो आपके बॉडी में जाने के बाद केमिकल में बदल गया और आपकी बॉडी में वो फिर लगा, चाहे आप उसमें नमक डालो, मसाला डालो, चाहे ना डालो, वो सिर्फ आपके मुंह के स्वाद तक ही सीमित रहता है, बाद में जाकर के वो टूट जाता है, वो आपकी बॉडी के द्वारा अवशोषित किया जाता है, ऐसा होता है, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पे ये टैबलेट है, लेकिन ये जो टैबलेट है वो इनएक्टिव फॉर्म में रहता है, यानी कि निष्क्रिय। निष्क्रिय का मतलब है कि ये अभी एक्टिव नहीं है। जैसे मैं अगर अभी एक्टिव नहीं होंगी तो मैं आपको नहीं पढ़ाऊंगी, आप अगर एक्टिव नहीं होगे तो आप नहीं पढ़ोगे, लेकिन जिस दिन आप एक्टिव होगे उस दिन आप पढ़ने लग जाओगे। जिस दिन आपको ये समझ में आएगा कि एक रुपया मांगने के लिए भी भीख मांगनी पड़ती है लोगों से, अगर आप बोलोगे कि आप फालतू में मुझे, मतलब बिना काम के मुझे आप दस रुपये भी दे दो, एक रुपये जा करके आप मांग करके देखिए, आपको कोई भी नहीं देगा। तो जब मुसीबत आता है तभी समझ में आता है, लेकिन बहुत से लोग होते हैं जो टाइम वेस्ट करके अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारते रहते हैं, ये उनका नेचर बन जाता है। आप अपने सिचुएशन को एक्सेप्ट मत करो, आप उस सिचुएशन को चेंज कर सकते हो, आपको पता है, क्योंकि जब आप चेंज करने के लायक हो तो आप चेंज कर सकते हो, लेकिन अगर थर्टी क्रॉस कर गया, फोर्टी क्रॉस कर गया, तो फिर ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। सिचुएशन तब भी चेंज होता है, लाइफ तब भी चेंज होती है, लाइफ हर एक मोड़ पे, ज़िंदगी के हर एक मोड़ पर लाइफ चेंज हो जाती है, लेकिन ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। अगर हम जल्दी जाग गए तो बहुत अच्छी बात है, लेट से जागेंगे तो बहुत ज़्यादा मशक्क़त करनी पड़ेगी। तो क्या करना है, हमें जल्दी जागना है। अब यहाँ पे सेम वही चीज़ है कि ये जो प्रोड्रग है ये अभी सोया हुआ है, इनएक्टिव फॉर्म में है, लेकिन जब ये एक्टिव फॉर्म में आएगा, एक्टिव फॉर्म में कब आएगा? एक्टिव फॉर्म में तब आएगा जब आप इस टैबलेट को खाओगे, तो ये एक्टिव फॉर्म में आएगा। अब एक्टिव फॉर्म में आने के बाद फिर ये अलग केमिकल में बदल जाता है। मैं अभी बताऊंगी कि ये टैबलेट किस केमिकल में बदलता है। नॉर्मली आप एक एग्जाम्पल समझिए, एस्प्रिन की टैबलेट आपने खाई होगी, एस्प्रिन गोली होता है, बहुत से लोग खाते होंगे, हल्का फुल्का बुखार लगता है या फिर बॉडी में दर्द होता है तो आप ये खा लेते हैं, सर में दर्द होता है बहुत से लोग तब भी खा लेते हैं, ठीक है, लेकिन यूज़ जानते नहीं अच्छे से, लेकिन खाते हैं। तो ये जो एस्प्रिन की टैबलेट है ये आपके बॉडी में जाने के बाद एस्प्रिन की टैबलेट नहीं बनी होती है, ये इनएक्टिव फॉर्म में होता है और आपके बॉडी में जैसे ही जाता है वैसे ही ये टूट करके सैलिसिलिक Salicylic acid. Salicylic acid में ये कन्वर्ट हो जाता है एस्प्रिन और तब जाकर के ये काम करता है, यानी कि जो टैबलेट आपने खाई एस्प्रिन की गोली वो वैसी बिल्कुल नहीं है, वो इनएक्टिव है। जब बाहर है तब आपके बॉडी में जब गई तो क्या वो हो गई, वो सैलिसिलिक एसिड में कन्वर्ट हो गई, तब जाकर के आपकी बॉडी में वो टारगेट ऑर्गन को फिर टारगेट करती है कि हाँ अब ये प्रॉब्लम है, मुझे इस एरिया में काम करना है, फिर जाकर के सैलिसिलिक, सैलिसिलिक एसिड काम करती है। आपका ये एस्प्रिन काम नहीं करता है, ठीक है, इतना समझ में आ गया। वैसे ही यहाँ पर टैबलेट की बात करें, चिकन पॉक्स हो गया है पेशेंट को, बेचारा बड़े दर्द में है, अब आपने दी ये वाली गोली, ये साइक्लोवेर गोली दी आपने, और जब पेशेंट खाया तो वो कन्वर्ट हो जाता है। तो जो भी ड्रग आपके बॉडी में जाकर के कन्वर्ट हो जाते हैं, पहले इनएक्टिव फॉर्म में रहते हैं और फिर जाकर के वो केमिकल में बदल जाते हैं, कोई अलग केमिकल में, उसी प्रकार के ड्रग को, उसी प्रकार की दवाइयों को हम Prodrugs बोलते हैं। अब समझ में आ गया डेफिनेशन। ये जो प्रोड्रग है ये दो प्रकार का होता है। सबसे पहला जो प्रकार है टाइप वन, टाइप टू, यानी कि यहाँ पर जो हमने वर्गीकरण इसका किया है, क्लासिफिकेशन किया है, क्या किया है, क्लासिफिकेशन किया है, वो दो तरीके से हमने किया है, ठीक है। कौन कौन से तरीके से, टाइप वन प्रोड्रग और टाइप टू प्रोड्रग, यानी कि ये दवाई तो बिल्कुल है कि जा करके चेंज होने वाली है, मतलब अपना बिहेवियर चेंज कर देगा। जैसे कि बहुत से लोग होते हैं, जैसे कि आपके रिश्तेदार होते हैं, जब आप अच्छा कुछ कर रहे होते हैं तो बहुत तारीफ मिलती है, लेकिन जैसे ही आपने कुछ एक गलती किया वैसे ही आपको कॉल्स आना शुरू हो जाता है। अच्छा आपके मम्मी को, आपके पापा को, अच्छा ये कर रहे हो, तुम्हारी मम्मी को बताऊं क्या, अच्छा तुम्हारा बेटा ये कर रहा है, तुम्हारी बेटी ये कर रही है, तो ये, ये क्या है, ये वो क्या है, वो Prodrugs है। समझिए कि आप ड्रग हो और जो आपके रिश्तेदार हैं, जो आपके रिलेटिव्स हैं, वो क्या है, वो Prodrugs हैं। वो अपना बिहेवियर चेंज कर देते हैं सिचुएशन को देख करके। तो यहाँ पे जो प्रोड्रग है वो जैसा बाहर में रहता है वैसा नहीं रहता है, आपके बॉडी में जाने के बाद वो चेंज हो जाता है और दो तरीके से चेंज होता है। जो पहला चेंज है, माना कि अगर आपके पास लीवर में दिक्कत है, आपके पास कहीं पेट में दिक्कत है, तो आपको दवाइयाँ दी जाएंगी, ठीक है। तो जब पेट में जब दिक्कत है तो वो पेट के अंदर जाकर के जब काम कर रहा है, यानी कि उस लेयर पे, उस कोशिका के, पेट के कोशिका पे जाकर के काम कर रहा है, तो वो टाइप वन में आएगा, यानी कि इनसाइड दी सेल, मतलब पेट की कोशिका है, चाहे लीवर की कोशिका है, चाहे आंत में प्रॉब्लम है, आंत में सूजन है, पेट में बहुत ज़्यादा गैस बन रहा है, वो अलग केस हो जाता है। लेकिन अगर पेट में आपके अल्सर हो गया है, आंत में आपके अल्सर हो गया है, खाना नहीं पच रहा है, उसको हम क्या बोलते हैं, अल्सरेटिव कोलाइटिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अल्सरेटिव कोलाइटिस। मैं हल्का फुल्का आपको बता देती हूँ ताकि आपको थोड़ा सा रिलेट करने में आसानी हो। क्या बोलेंगे, अल्सरेटिव कोलाइटिस, फटाफट लिख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए कि जो इनसाइड द सेल होता है, यानी कि कहीं भी अगर ऑर्गन में दिक्कत है, कोई अंग में दिक्कत है और वहां पर जाकर के ये दवाइयां जब काम कर रही है, कौन सी दवाई, प्रो ड्रग जब काम कर रही है तो एक तरीके से वो आपके कोशिका के अंदर काम कर रही है। लेकिन वैसी दवाई, वैसा प्रो ड्रग जो कि आपके किसी भी अंग पे काम नहीं कर रहा है, माना कि ब्लड में इन्फेक्शन हो गया है, तो जब हमको ब्लड को ठीक करना है तो पेट की दवाई हम तो नहीं देंगे, हम आंत की दवाई तो नहीं देंगे, तो यहाँ पर ब्लड को ठीक करना है और ब्लड पूरे बॉडी में बह रहा है नसों के थ्रू, आपके वेन्स और आर्टरीज के थ्रू। वेन्स को हम शिरा बोलते हैं और आर्टरी को हम धमनी बोलते हैं हिंदी में। और हिंदी बताने का मतलब यही है कि जो हिंदी मीडियम के छात्र हैं उनको भी समझ में आए क्या क्या चीज़ें हो रही है, ठीक है। मैं हिंदी में ही बताने की कोशिश कर रही हूँ। तो यहाँ पे जो टाइप टू है, जैसे कि ब्लड में इन्फेक्शन हो गया या फिर आपके लार में दिक्कत हो गया या फिर बॉडी के अलग फ्लूइड जैसे कि लिम्फ होता है, लिम्फ नोड्स होते हैं, लिम्फ में अगर स्वेलिंग हो जाए तो वहाँ पे पस फॉर्मेशन होने लगता है। तो ये सब टाइप जो है इसमें जो दवाइयाँ दी जाती है, जैसे कि ब्लड में इन्फेक्शन, जैसा कि मैंने अभी तुरंत बोला है, उसको हम बोलते हैं आउटसाइड दी सेल, मतलब वो किसी अंग के अंदर तो नहीं है, अंग मतलब कोशिका, जो भी अंग है वो कोशिका की बनी हुई है ना, कोशिका की बनी है कि नहीं बनी है, ठीक है। आपका स्किन है, ये कोशिका का बना हुआ है, कोशिका बहुत सारा है तब जा करके एक परत बनता है, और जब परत दर परत जब बनते चला जाता है तो वो एक अंग बन जाता है, ठीक है। तो जब वैसा जो दवाई जो कि आपके अंगों पर काम करे, नॉर्मली समझिए जब कोशिका के अंदर, जब कोशिका पर काम करे, कोशिका के अंदर काम करे, वैसे प्रोड्रग को हम टाइप वन में रखते हैं। और जो आपके बॉडी के फ्लूइड, लिक्विड, बॉडी में जो लिक्विड है यानी कि ब्लड या फिर बॉडी का कोई भी फ्लूइड जब उस पर काम करे तो हम उसको टाइप टू में रखते हैं, यानी कि outside of the cell, outside of cell. थोड़ा सा बोर्ड खराब है, कोई बात नहीं, मैंने फ़ोन किया था उनको, लेकिन उनको आने में अभी समय लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये समझ में आ गया आपको आउटसाइड और इनसाइड क्या होता है। दूसरा ये है कि अब प्रो ड्रग का नेचर भी है, जैसे आपके रिश्तेदार बहुत मीठा मीठा बोलते हैं, कब बोलते हैं? जब उनको कुछ लेना होता है, लेकिन बहुत कड़वा बोलते हैं जब उनको कुछ देना होता है। तो ये क्या है, ये उनका नेचर है, ठीक है। तो वैसे ही ये जो प्रो ड्रग है उसका नेचर है। पहला तो ये कि जब ये आपके बॉडी में कोई चीज़ ठीक करने के लिए आएगा, दवाई है एक, आपके बॉडी में ये आ रहा है ठीक करने के लिए। अब अगर इसको लग रहा है ना कि मैं अकेला काफ़ी नहीं हूँ, तो ये किसी और मेडिसिन के साथ चिपक जाएगा या फिर किसी और मेडिसिन के साथ समझौता करके सेना बना करके आपकी बॉडी में आएगा, ठीक है। तो डॉक्टर क्या लिखते हैं, डॉक्टर उस वाले प्रोड्रग के साथ जो कि अकेला नहीं ठीक कर पाता है आपके बॉडी में जो भी दिक्कत है, उसके साथ कोई और मेडिसिन को देते हैं ताकि दोनों मिल करके आपका बॉडी ठीक हो जाए, ठीक है। तो वैसे जो ड्रग जो कि वैसे प्रो ड्रग जो कि दूसरे ड्रग के साथ मिल करके काम करते हैं और तब जा करके आपके बॉडी पे वो आ, काम करने लगता है, आपके बॉडी में जो भी समस्या है ठीक होने लगता है, तो वो उसका नेचर है, उसको हम बोलेंगे कैरियर लिंक्ड प्रो ड्रग, ठीक है, वैसे ड्रग। दूसरा है एक अकेला ड्रग बोलता है कि मैं काफ़ी हूँ, एक प्रो ड्रग है, ठीक है, दवाई है, और ये बोल रहा है कि मैं अकेला काफ़ी हूँ, मैं जाऊंगा अपना वेशभूषा जो है वो बदल लूंगा और सामने वाले को बैक्टीरिया हो, वायरस हो, जो भी हो, उसको मैं मार काट के बिल्कुल फिनिश कर दूंगा। वो क्या कर रहा है, वो जो नेचर है उस प्रोड्रग का, वो जो दवाई का नेचर है, उसके नेचर को हम बोलते हैं बायो प्रीकर्सर प्रोड्रग। यानी कि अकेला एक दवाई आपके बॉडी में जाता है, अपने आप को चेंज करता है केमिकली, केमिकल चेंज होता है और तब जा कर के वो आपके बॉडी में काम करता है। तो यहाँ पे जो भी दवाइयाँ मैंने आपको दिखाई थी, जैसे कि एसाइक्लोविर, वो आपके बॉडी में अगर जाता है तो ये टैबलेट है, लेकिन वो जो एक्टिव फॉर्म है, जब वो काम करना शुरू करेगा तो अपना वेशभूषा बदलेगा और वो कैसे में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब किस रूप में वो कन्वर्ट हो जाएगा, वो एसाइक्लोविर ट्राइफॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाएगा। ये देखिए, ये वाली टैबलेट है और ये कन्वर्ट होकर एसाइक्लोविर ट्राइफॉस्फेट में बदल जाता है, तब जा करके काम करता है। दूसरा क्या है, दूसरा देखते हैं फ्लूरोयूरासिल। अब ये कीमोथेरेपी जो कैंसर के पेशेंट है उसको ये वाली मेडिसिन दी जाती है, लेकिन कैंसर के पेशेंट में आप देखेंगे कि उनके जो सेल्स होती है, उनकी जो कोशिका होती है, वो एबनॉर्मल तरीके से बढ़ती है। अब माना कि मुझे एक नाक है, लेकिन मुझे दो नाक चाहिए क्या? मुझे नहीं चाहिए। लेकिन यहाँ पे मांस इकट्ठा होते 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 बढ़ने लगता है। कब? जब अगर यहाँ के सेल्स में कैंसर हो जाए, ठीक है, तो वहाँ पे हमें एक्स्ट्रा नहीं चाहिए, हमें जो कोशिका है जितनी चाहिए बॉडी में हमें उतनी ही चाहिए, ठीक है। तो वह वैसे पेशेंट को जो कि कैंसर के पेशेंट है उनको फ्लू, फ्लूरोयूरासिल दिया जाता है और वो इनएक्टिव फॉर्म में रहता है। ये भी प्रोड्रग है और ये इनएक्टिव फॉर्म में रहता है, निष्क्रिय रहता है, लेकिन जैसे ही आपके बॉडी में जाएगा कन्वर्ट होकर के फ्लूरोयूरिडिन मोनोफॉस्फेट में बदल जाता है। ये देखिए, इसका जो टैबलेट है, इसकी जो शीशी है, ये इंजेक्शन है, ठीक है, ये इंजेक्शन है। इस प्रकार से यहाँ से जो लाइनिंग है वहाँ से ऐसे टक करके फोड़ते हैं और फिर हम इसको मिक्स करके पेशेंट को देते हैं, इंजेक्ट करते हैं, इंजेक्शन में डाल करके हम पेशेंट को देते हैं, ठीक है। तीसरा क्या है, तीसरा देखिए, तीसरा है बेकैम्पिसिन। बेकैम्पिसिन क्या होता है? बेकैम्पिसिन में जब आपको बैक्टीरिया का इन्फेक्शन लग जाए तो ये भी निष्क्रिय है, ये भी इनएक्टिव फॉर्म में है, ये प्रो ड्रग है। जो भी प्रो ड्रग होते हैं वो बाहर में टैबलेट जैसा होता है, वो दवाई वो इनएक्टिव फॉर्म में होता है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज़ आता है ना कि प्रो ड्रग जो है वो हम क्यों लेते हैं, नॉर्मल सी दवाइयाँ भी हम ले सकते थे, ले सकते थे ना कि नॉर्मल सी दवाई लो और बिल्कुल ठीक हो जाएगा, लेकिन हम क्यों लेते हैं? हम इसीलिए लेते हैं ताकि ये जो प्रोड्रग है ये ज़्यादा अच्छे तरीके से काम करता है बॉडी में, क्योंकि ये बाहर में अ, अलग तरीके का होता है और बॉडी में जा कर के टारगेट ऑर्गन को बिल्कुल एक तरीके से अ, जो भी अंग प्रभावित है किसी भी चीज़ से, किसी भी चीज़ से ग्रसित है, बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया, कोई अदर प्रॉब्लम हो गया, तो जा कर के वहाँ पे बड़े अच्छे तरीके से काम करता है। ठीक है, ये टारगेट ऑर्गन को पहचानता है कि मेरा टारगेट कौन सा है। जैसे कि आपको पहचानना चाहिए आपका टारगेट कौन सा है, आपका गोल कौन सा है, लेकिन आप नहीं पहचानते हो, तो आपको पहचानना चाहिए। ठीक है, तो इसको पता है कि मेरा टारगेट ये है। जीवन में टारगेट होना, जीवन में गोल होना, जीवन में एक आपका रूल रेगुलेशन होना कि हाँ ये मेरा रूल है, मेरे हिसाब से है और मैं इतना कर सकती हूँ या फिर कर सकता हूँ, अब इसके हिसाब से ही मैं चलूँगा। ये अपने आप में आपको प्रॉमिस करना होगा, क्योंकि बहुत से लोग चलते ही नहीं है रूल्स के हिसाब से। हर किसी का रूल अलग-अलग होता है, हर किसी की लाइफ अलग-अलग है, हर किसी का सिचुएशन अलग-अलग है। लेकिन आपको एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि जब भी आप टारगेट सेट करते हो तो उस टारगेट को पाने के लिए ये नहीं कि आप गलत रास्ते पे जाओ, आप सही रास्ते पे जा कर के भी उसको पा सकते हो। और मेहनत तो लगती है, चाहे आप छोटी चीज़ को पाने की कोशिश करो या फिर बड़ी चीज़ को पाने की कोशिश करो, ठीक है, मेहनत दोनों में लगती है। और जब भी किसी का समय आता है तभी उसकी उन्नति होती है। ऐसा नहीं है कि आप चाहोगे कि हाँ आज मैं राजा से एकदम बहुत मतलब अभी कुछ भी नहीं तो एकदम गरीब से एकदम राजा हो जाऊँ, बहुत ताज सर पे आ जाए, सब लोग मुझे जाने, दिस दैट, ऐसा नहीं होता है। आपको समय लगेगा, आपकी मेहनत जितनी होगी आपको उतना समय लगेगा। बहुत से लोग बहुत जल्दी सब कुछ पा लेते हैं, बहुत से लोगों को टाइम लगता है। तो जब समय लगता है इसका मतलब है कि बहुत कुछ अच्छा होने वाला है। वैसे ही यहाँ पे प्रोड्रग है जो कि बाहर में इनएक्टिव है, लेकिन जब ये बॉडी में जाता है, जब ये बॉडी में जाएगा तो ये जो बेकैम्पिसिलिन है वो एम्पीसिलिन में कन्वर्ट हो जाता है। और ये कैसा होता है ये देखिए, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये कुछ इस टाइप का शीशी आपको देखने को मिलेगा। ये एम्पीसिलिन में कन्वर्ट हो जाता है। प्रोड्रग हमेशा ही बहुत इफेक्टिव होता है। किसी भी बीमारी में अगर प्रोड्रग दिया जाता है तो वो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि पेशेंट जल्दी ठीक हो जाता है और पेशेंट पे ज़्यादा काम करता है। उसके अलावा प्रेडनिसोन, अब ये क्या करता है, अगर या आपको मैं दिखाऊं ये ये वाला टैबलेट, अगर आपको अर्थराइटिस है या फिर आपके एड्रिनल ग्लैंड में प्रॉब्लम है, किडनी के ऊपर एक छोटा सा ग्लैंड होता है, ठीक है, अगर उसमें प्रॉब्लम है, हड्डियों में दिक्कत है, आपको अल्सर हो गया है, पेट में दिक्कत है, सारे केसेस में आपको प्रेडनिसोन दिए जाते हैं। और ये जो प्रोड्रग है ये आपकी बॉडी में जा करके कन्वर्ट होकर के प्रेडनिसोलोन बनाती है। क्या बनाती है, ये देखिए यहाँ पे मैंने स्पेलिंग भी लिखा है, स्पेलिंग पे ध्यान देना, प्रेडनिसोलोन बनाती है। ये इसका एक्टिव फॉर्म है। केमिकली अपने आप को चेंज कर लेती है, केमिकली आपकी बॉडी में खुद को बदल करके अब अच्छे तरीके से काम करती है, ठीक है। इसके अलावा क्या है, इसके अलावा है आ, सल है सलिंडेक, ये जो है वो भी प्रो ड्रग है और वो इनएक्टिव फॉर्म में है और ये भी आपकी बॉडी में जाकर के सल्फाइड मेटाबोलाइट में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज़ मुझे याद आया कि जो फ्लूरोयूरासिल है इसको आप एंटी मेटाबोलाइट भी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो? एंटी मेटाबोलाइट भी बोलते हैं। याद रखना है, कहीं पे लिखा रहे एंटी मेटाबोलाइट, इसका मतलब है फ्लूरोयूरासिल की बात हो रही है। और ये जो आपका सलिंडेक है वो है सल्फाइड मेटाबोलाइट में कन्वर्ट हो जाता है। और ये क्यों इस्तेमाल करते हैं? पेशेंट को अगर अर्थराइटिस है, पेशेंट को अगर जॉइंट पेन है, जोड़ों में दर्द है, तकलीफ है, तो जा कर के इसका इस्तेमाल किया जाता है। जोड़ों में अगर, अगर हल्का फुल्का दर्द भी होता है तो भी इसका इस्तेमाल करते हैं। और ये कैसा होता है आपने देखा होगा, ये कुछ इस टाइप का आपको दिखेगा। एक और है, ये कुछ इस टाइप का है, ठीक है। यहाँ पे जो है एनालाप्रिल, ये जो मेडिसिन है, ये देखिए यहाँ पे आपने इसका टैबलेट तो देख लिया, अब ये स्पेलिंग देख लीजिए। चलिए <clears throat> ये जो एनालाप्रिल है ये कन्वर्ट होकर के आपकी बॉडी में केमिकली कन्वर्ट होकर के क्या बनाती है, एनालाप्रिलेट बनाती है। ये क्या है, ये इसका एक्टिव फॉर्म है, ठीक है। ये क्यों देते हैं, जिसका बीपी हाई है उसको देते हैं। इसके अलावा अल्फा मिथाइल डोपा भी देते हैं और ये कन्वर्ट होकर के अल्फा मिथाइल नॉर एपिनेफ्रिन बनाती है, जिसका बीपी हाई है उसको भी ये दिया जाता है। ये वाला ड्रग और ये वाला ड्रग, दोनों ड्रग उन पेशेंट को देते हैं जिनका बीपी हाई है, यानी कि हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है, बीपी नॉर्मल बिल्कुल भी नहीं रहता है, उसको दिया जाता है, ठीक है। इसके अलावा एक और ड्रग है, यहाँ पे देख लीजिए, इसको हम एपिलेप्सी में देते हैं। और ये जो ड्रग है ये क्या है, यहाँ पे देखिए, ये जो ड्रग है उसका नाम है, चलिए हम ऊपर कर लेते हैं इसको थोड़ा सा, ये जो है वो है फॉस्फेंटोइन। ये कन्वर्ट होकर के फेंटोइन में में बदल जाती है और फेंटोइन में बदलने के बाद ये आपकी बॉडी में जाकर के काम करती है और जिसको भी एपिलेप्सी के दौरे पड़ते हैं, सिम्टम्स देखे जाते हैं, उनमें ये वाली दवाई दी जाती है, उनको ये वाली इंजेक्शन या फिर दवाई कह लीजिए दी जाती है। तो अब क्या हमने सीखा, हमने आज ये सीखा है कि आपके बॉडी में प्रो ड्रग का क्या-क्या योगदान है और ये जो ड्रग है ये अच्छा है या फिर बुरा है। ड्रग अच्छा है, ठीक है, ड्रग अच्छा है और एलोपैथी की ड्रग सारी है और ये ड्रग बहुत ज़्यादा अच्छा है, जिसको भी प्रॉब्लम है उसको दिया जाना चाहिए। लेकिन मैं हमेशा बोलती हूँ कि जो भी एलोपैथी की मेडिसिन है वो इमरजेंसी के लिए है, डेली यूज़ के लिए नहीं है। आप लोग समझते नहीं हो, लेकिन डेली इस्तेमाल में आप नहीं ला सकते हो, बहुत लंबे टाइम तक आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इससे आपकी किडनी, इससे आपका जो भी ऑर्गन्स है वो डैमेज होता है।
तो मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आपको समझ में आया होगा और आपको ये भी बात ध्यान में रखना है कि जो भी मैं पढ़ा रही हूँ उसके नोट्स बनाने हैं और कोशिश यही रहती है कि आपको मैं अच्छे से समझा पाऊँ। कोई भी डाउट होता है Alka medical classes Telegram group है, जा करके आप वहाँ पे ज्वाइन करो और कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आप जा करके पूछो, ठीक है। Alka medical classes app भी है और ऐप से जा करके आप सारे lectures को देख सकते हो फ्री में और रिकॉर्डेड ही लेक्चर आते हैं डेली रात नौ बजे और मैं कोशिश करती हूँ कि संडे को आकर के लाइव रात के आठ बजे आपको मैं थोड़ा सा कुछ समझा पाऊँ, बता पाऊँ, आपकी कुछ सुन पाऊँ, समझ पाऊँ, इंटरेक्शन अच्छे से हो पाए हम लोगों का, ताकि मुझे भी अच्छा लगे और आपको भी। अब यही उम्मीद है कि आप अच्छे से पढ़ाई करेंगे, खुद का ख्याल रखेंगे और अपने फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाने के लिए काम करेंगे और अपने सपनों के लिए काम करेंगे। Thank you so much.